जय सेवा, सेवा जोहार दोस्तों, मैं Rahul kannake इस वीडियो में आपका स्वागत है। और दोस्तों जानते हो आप, मैं बहुत दिनों बाद वीडियो लाता हूँ लेकिन इम्पोर्टेंट लाता हूँ। तो चलिए दोस्तों, बहुत सारे दिनों के बाद एक रहस्य आपके सामने रख रहा हूँ। वो रहस्य ये है कि Alive Breath का स्टूडियो बन रहा था, लेकिन कहाँ कहाँ बन रहा था, Alive Breath का स्टूडियो किस लिए बन रहा था, बहुत सारे सवाल आपको छः सात महीने से पड़े। मेरे ख्याल से छः सात महीने से ज़्यादा भी वक्त हो चुका है, क्योंकि हम लोग स्टूडियो तो बन रहा है लेकिन कहाँ बन रहा है, कब आ सकते हैं आप, कब मिल सकते हैं, कैसे क्या वहाँ पे काम होगा, ये सभी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की जाएगी। शुरुआती में हम लोगों ने एक छोटा रूम देखा, जिस रूम में हमने सोचा कि यहाँ पे एक ऐसा स्टूडियो बनाते हैं जिसमें वीडियो और ऑडियो का काम हो। आप ध्यान से सुनिए, हम लोग ये चाहते हैं कि वीडियो और ऑडियो में हम लोग इस क्षेत्र में आए, और इसलिए इसी को मद्देनज़र रखते हुए हम लोगों ने सिस्टम को यहाँ पे बिठाया ताकि यहाँ पे बढ़िया से वीडियो एडिटिंग की जाए, डबिंग हो सके और यहाँ पे ही हमारे गाने प्रोड्यूस हो, यानी जो गोंडी गाने बनते हैं, यानी जो हम अपने पाटाई रिकॉर्ड कर सकते हैं, ऐसा एक स्टूडियो हम लोग बनाना चाह रहे थे और एक्चुअल में हमने बना दिया। फिर ये वीडियो इतने देर से क्यों आ रहा है, इसका एक रीज़न ये है कि वीडियो तो ठीक है, आप एक दो महीने में सीख लोगे, लेकिन ऑडियो जो होता है वो ऑडियो बहुत हार्ड होता है सीखने में, क्योंकि आपको उनकी फ्रीक्वेंसी रेंज समझनी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है उसके साथ। तो मुझे भी ऐसा लगा था शुरुआती दिनों में कि चलो हम एक दो महीने में सीख लेंगे उसको डिटेल से, लेकिन सीखने में भी वक्त लगता है। और ये जो सात आठ महीने का वक्त गया है ना, ये इसी को सीखने में गया है। हमारी टीम कोई वीडियो एडिटिंग को सीख रहा है, कोई ऑडियो को सीख रहा है। पर्सनली मैं ऑडियो में बहुत इंटरेस्टेड हूँ, तो फ्रीक्वेंसी को समझना है, फिर ऑनलाइन क्लास, ये वो सब चीज़ें हमने इन दिनों की हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि ये स्टूडियो अभी सभी के लिए खुला है। दोस्तों, इस स्टूडियो को बिल्ड करने का एक यही भी मकसद है कि आ, मैं जब पूरे भारत भर में ट्रैवल करता हूँ तो मुझे ये बात समझ में आती है कि हमारे जो बुज़ुर्ग लोग हैं, जो गांव में रहते हैं, कभी शहरों में नहीं आए, उनके पास ऐसे ऐसे पाटा है, ऐसे ऐसे गीत है जो कि हज़ारों सालों से चलते आ रहे हैं, बट उसको किसी ने रिकॉर्ड नहीं किया। और आने वाले मेरे ख्याल से चार पाँच छः सालों में वो पाटाए उनके साथ ही ख़त्म हो जाएंगे, नई पीढ़ी सीख नहीं रही है। इस चीज़ को मैंने लगभग तीन चार साल से नोटिस किया और इसके ऊपर अगर हमें काम करना है, इन पाटाओं को गीत के माध्यम से अगर हम अपने पास रिकॉर्ड कर लेते हैं तो आने वाली पीढ़ी तो सीख नहीं रही है, लेकिन जब भी कोई ऐसी बात आएगी हमारे समाज पर, हमारे गोंडी कल्चर पर या हमारे आदिवासी संस्कृति पर, तब हम गवर्नमेंट को उठा के रिकॉर्ड दिखा सकते हैं कि देखिए हमारा साहित्य कितना बृहद और बड़ा है जो हज़ारों सालों से चलता आ रहा है। और इसके लिए इसको वीडियो और ऑडियो में लिपिबद्ध करना, यानी वीडियो और ऑडियो फॉर्म में लाना ज़रूरी है।
और इसके लिए मैंने ये भी सोचा कि बाकी बहुत सारे स्टूडियो है जो प्रोफेशनली काम कर रहे हैं, लेकिन अगर हमें बहुत सारे पाटाए रिकॉर्ड करना है तो हमें खुद का सीखना पड़ेगा, क्योंकि हर वक्त हर कोई अवेलेबल हमारे लिए नहीं होगा, तो हम ही हमारे कल्चर के लिए अवेलेबल हो जाते हैं। और इसके लिए ये स्टूडियो बनाने का मानस किया। सिस्टम भी ऐसे बनाया गया कि इसमें ऑडियो का काम भी हो और वीडियो का भी हो। ये जो स्टूडियो आपको बैकग्राउंड दिख रहा है, एक्चुअली ये एक मिक्सिंग की रूम है, आ, अंदर वोकल रूम है जिसमें हम गा सकते हैं। वहाँ पे कोई रिवर्ब नहीं है, वो पूरी तरह से अकॉस्टिकली की गई है और एक्चुअली रॉकवूल वगैरह सब वहाँ पे डाल दिया गया है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि डबिंग हो, चाहे किसी पाटा को रिकॉर्ड करना हो, तो ये चीज़ें हम कर सकते हैं। अगर मैं ट्रैवल करूँगा तो एक छोटा सा साउंड कार्ड, छोटा सा लैपटॉप और एक माइक लेके साथ में हम ट्रैवल करेंगे। जहाँ पे हमें ऐसे रेयर पाटा मिलते हैं वहाँ पे हम रिकॉर्ड कर लेंगे। जो व्यक्ति हमारे स्टूडियो तक पहुँच सकता है उनको स्टूडियो तक लाएंगे। यहाँ पे उनकी इंटरव्यू होगी, यहाँ पे उनका गाना बनेगा और यहीं पे नज़दीक उनका शूट होगा। इसलिए ये स्टूडियो बनाया गया। हाँ, लेकिन सही बात यह है कि स्टूडियो चलेगा कैसे, तो स्टूडियो चलेगा पैसे से, और स्टूडियो और ये स्टूडियो पैसे भी जनरेट करेगा। अभी सब लोगों को ये बता दूं कि आप इस स्टूडियो में आ सकते हैं महाराष्ट्र के Yavatmal डिस्ट्रिक्ट में। जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र के Yavatmal डिस्ट्रिक्ट में यह स्टूडियो बन चुका है। आप अगर गूगल मैप पे उसको डालते हैं AB Studio yavtmal, तो आपको उसका डायरेक्शन मिल जाएगा। दूसरी बात यह है कि मैं पहले कमेंट नहीं करता कि जैसे प्रोफेशनल सॉन्ग बन रहे हैं वैसा हमारा आउटपुट आएगा, ये मैं कमेंटमेंट नहीं करता, लेकिन एक्चुअली आपको एक डिसेंट गाना बना के हम दे सकते हैं, इतना तो कॉन्फिडेंस आ चुका है। तो इसलिए आप अगर गोंडियन व्यक्ति है, आपने समाज के ऊपर कोई गीत लिखा है, आप कोई पाटा गाते हैं, अपना गीत तालबद्ध संगीतबद्ध करना है, एक गाना बनाना है उसके ऊपर, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप कांटेक्ट करेंगे, उसका एक ये प्रोसीजर होगा कि आप आएंगे यहाँ पे, आपका रिकॉर्डिंग होगा, आपका म्यूज़िक बनेगा, कम से कम एक दिन लगेगा और उस हिसाब से ही आपको आना है। आप कहीं से भी इंडिया से आए, एक दिन आपको लगेगा और वो दिन आपको निकाल के आना है। दूसरे ही दिन आपको आपका गाना मिल जाएगा। अगर आप वीडियो उसके साथ में बनाना चाहते हैं तो आप स्टूडियो वर्जन बनाना चाहते हैं तो यही शूट कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा आउटडोर शूट करना है तो Yavatmal के हमें थोड़ी बाहरी लोकेशन में जाके शूट करना पड़ेगा। हमारे पास कैमराज अवेलेबल है, हम आपका शूट भी करके देंगे और ऑडियो गाना भी बना के देंगे। अगर कोई सगा यहाँ पे हमारा आ, कोई गायक है, सिंगर है, यहाँ पे गाने गाने आते हैं और गाना बनाने आता है एक्चुअली, तो गाना बनाने आने के बाद अगर उनके गाने में सामाजिक कोई संदेश है, Alive Breath का ये नियम आप जान लो, उसके गाने में अगर कोई सामाजिक संदेश है, जो संदेश समाज को जा रहा है उस गाने की तरफ से, तो उस गाने को डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। कहने का तात्पर्य ये है कि पूरा स्टूडियो बन के तैयार है और यहाँ पे लेजेंडरी लोगों को बुलाना मैं चालू करूँगा। यहाँ पे बड़े बड़े गोंडवाना के लोग आएंगे, बड़े बड़े आदिवासी समाज के जो भी लोग हैं उनकी यहाँ पे इंटरव्यू होगी, उन उन पर यहाँ पे गीत बनेंगे, अपने सामाजिक यहाँ पे गीत बनेंगे। आपको कुछ एडवर्टाइजमेंट करनी है, आपको आ, किसी भी फॉर्म में, ऑडियो फॉर्म में कुछ भी करना है, आपको एडवर्टाइजमेंट हो या प्रचार हो या किसी चीज़ का गाना हो या डीजे हो, जो भी हो, यहाँ पे सब तरीके के गाने यहाँ पे बनते हैं। तो आप इंडिया से कहीं से भी हो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी कांटेक्ट नंबर का एक बता दूं, जो स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा है उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई वांदा नहीं। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा बाहर रहता हूँ तो कॉल नहीं लगेगा, अगर मैं आउट ऑफ रेंज रहता हूँ किसी सफ़र में तो कॉल नहीं लगेगा। तो सबसे पहले आपको सभी को यही करना है, कॉल लगाने से पहले मुझे व्हाट्सअप करना है। इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करेंगे, व्हाट्सअप पे आप पूछेंगे कब आ रहे कब नहीं, और आपकी वो तारीख देख के मैं बताऊंगा कि मैं हूँ या नहीं। आपको वही तारीख देख के आना है ताकि इस स्टूडियो में आपको मैं मिल सकूँ और मुझे आप मिल सके और मिल के काम हो सके। तो इसलिए दिए गए नंबर पे पहले आप व्हाट्सअप करें और तारीख बताएं कब आप आ रहे हैं। उस तारीख के अनुसार मैं तो फ़िलहाल ही हूँ ही, आप कभी भी आ सकते हैं, लेकिन जब भी आए थोड़ा सा बता के आए कि आपका आना काम का पड़ जाए, नहीं तो आप आएंगे और आपको रिटर्न जाने को मिलेगा तो फिर मतलब नहीं बनता है। तो इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। कॉल लगा के देखिए, अगर लगता है तो मैं आपको रिसीव करके बता दूंगा, अगर नहीं लगता है तो आप व्हाट्सअप यूज़ कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि AB Studio यानी Alive Breath Studio बन चुका है और यहाँ से ही हम अभी अपने ऑडियो गाने, अपने ऑडियो पाटाएँ, अपनी गोंडी पाटाएँ सभी यहाँ से तालबद्ध और संगीतबद्ध करेंगे और यहीं से हम पूरे इंडिया में समाज विचारधारा की जो ज्योत है वो यहीं से प्रज्वलित करेंगे। और मैं चाहता हूँ कि समाज में गानों के माध्यम से भी जागृति हो और गानों के माध्यम से जागृति बहुत जल्दी हो जाती है और इसलिए हम इस फील्ड में आए हैं। आप ऑडियो चाहते, वीडियो चाहते, ज़रूर हमारे स्टूडियो को संपर्क करें। महाराष्ट्र के Yavatmal डिस्ट्रिक्ट में ये भी स्टूडियो खुल चुका है और आने वाले समय में हम बहुत बड़े बड़े गाने यहाँ पे प्रोड्यूस करने वाले हैं। डबिंग से लेकर सभी चीज़ें यहाँ पे काम करेगी। तो अगर आपको आना है तो आपको थोड़ा सा बता के आना है, चाहे व्हाट्सएप से चाहे कॉल करके। और मैं भी आप सभी से मिलने के लिए बहुत इच्छुक हूँ। अगर आप छोटा थोड़ा बहुत गाना गाते हैं, थोड़ा बहुत लिख लिए हैं, लेके आ जाइए, उसको संगीतबद्ध और तालबद्ध करते हैं मिलके। मिलता हूँ अगले वीडियो के लिए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय सेवा, जय जोहार, जय आदिवासी, जय गोंडवाना, जय भीम।